ब्रसल्स के old town के खास बात ये कि आप यहां चलते रहेंगे और हर थोड़ी दिरेत में कुछ सेकिंड में कभी waffles की खुश्बू हाएगी कभी chocolates की खुश्बू हाएगी कभी fries की खुश्बू हाएगी यहाँ पेट बड़ी जल्दी खाली हो जाता है बन मन नहीं परता, बहुत सारी जगाएं हैं आपे खाने के लिए, अभी रूखेंगे कहीं ना कहीं, उठाएंगे थोड़ी सी चॉकलेट और थोड़ी से बेल्चिन फ्राइज मैं हूँ ट्रावलिंग बेसी और योरोप सीरीज के इस व्लॉग में मैं आपको कराऊंगा बेल्जियम की कैपिल ब्रॉसल्स की सेर मेरी बेल्जियम इन वन वीक सीरीज शूट करते हुए बड़ा ओखा कामे जी बहुत सारी चीजर लेकर चलनी पड़ती हैं जो बड़ा वाला स्टेबलाइजर है वो बैंग में डाला हुए बैंग चेसाथ कि लोगा हो गया है और यह कैमरा हाथ ने पकड़ा हुगा था कि टूटाट में जा है इसके बड़ रोड बारस माइक गो लगा हुए माइक मेरे कॉलर पर लगा हुए पीछे पैलस है बेल्जियम में सहर चल रही है मौसम थोड़ा से बेटर और होता तो मज़ा आता थोड़ी सी सनलाइट होती तीन चार और रह गई है तो इस बड़े से चकर की शुरुवात होती है मेरे ब्रसल्स के होस्टल से जहां पर ब्रेक्वस्ट फ्री था बड़ जातर नाश्टा फिरंगी टाइब था और क्यूंकि यह बेल्जियम है तो वाफल्स तो हर हाल में मिलेंगी मिलेंगी मैंने अपने बैंग में डाल लिये दो मीठी वादी बड़िया मिल्क टाइक प्रेड्स और साथ में डाल लिये एक नाश्टाथई और ब्रेक्वस्ट का फुल फाइदा उठाते वो डाल लिया एक ऐपल में वो अलग बात है कि आप कोई breakfast आटिम साथ नहीं ले जा सकते बढ़ क्यूंकि मैंने और कुछ खाया ही नहीं था तो मैंने permission ले ली और रूम के नदर दो bunk beds यहाँ पे हैं और यहाँ पे यह पे मीजन 19th बेcakर न पर हां थे नहीं आप समाण रहस क्ते हैं अपना ताला खूद लगाना होता है नहीं और यह हम पे पीछे अठाच्छ रूम कोई लघे अर प्रग En których यहां पे त्यूट और यहां पर यह बागी होस्टल्स के मुकाबले में निंगर क्रिएटिंग अच्छी थी और यहां डॉम में एक बेड मेरे को पड़ा 17 से रुपे पर नाइट में और यहां पर यह रिखावर जल और हैंड वाश इंक्लोड़ेड़ है इसके अंदर रूम में और शावर, टावल, टॉयलेट और यहां पर आठ हजार रूपे पर नाइट में प्राइवेट रूम्स भी है और ब्रॉसल्स में पहला दिन और होसल से मैं निकल रहा हूँ और जा रहा हूँ सी डनी चे रिसेप्शन की तरफ जहां पे आज फ्री वाकिंग टोर होने वाली है और होसल से मेरे को नाश्ता पकटते देर इतनी होगी कि टूर वाला जो एक ही बतौता वो दिखाई नी वो निकल गया है तो इसलिए मैं पीछे-पीछे जा रहा हूँ ग्रांट स्क्वेर में कह रहे हैं कि वो इकठे होते हैं और इस होसल के पास वाला एरिया भी थोड़ा सा देसी टाइप का एरिया यहां पे देसी भाइलो के दुखाने पीछे लाएका मोबायल का सिम जिस पे मिल रहा जनरल स्टोर एक पकिस्तानी भाई चलाते हैं यहां पे बहुत सारी इंडियन स्टोर्स और शॉप्स हैं तो इस सेदिय पे अगर आप रहते हैं तो यहां पे आपको प्री पैक्ट डाल मखनी प्रांखे शुनाथा सब मिल जाएंगी और अब मैं ग्रांट स्टोर पहुच कहा हूँ बहुत ही ब्यूटिफुल है और यहां पे कई सारी सिटी टोर्स चल रही है अब यह नहीं पता के अपनी वाली कौन सी है जा जागे बता करना पड़ेगा और फिर एक बड़ी पैशिनेट गाइड की आवाज आई और फिर गाइड ने कई इंट्रेस्टिंग चीज़े बताई जैसे कि यह सिटी हॉल जिसकी एक साइड दूसरी साइड से बड़ी है और मेरे पीछे ब्रसल्स का फेमस ग्राइंट स्क्वेर इसको फ्रेंच में ग्रॉंपले प्ले बोला जाता है और डच में ग्रॉटमार्ट क्योंकि यहां पर दो लैंगवे चलती है फ्रेंच और डच इंग्लिश थोड़ा लोग कम बोलते हैं बच समझ सार जाते हैं बाचीत करें में कोई प्रॉब्रम नहीं आती और यह पीछे बड़ा सा स्पायर खंबा दिख रहा है यह इसका सेटी हॉल है और जो पीछे वो गिल्डर्स हाउस है वो 1695 की बने हुए घर है बहुत सुंदर गोल्ड प्लेटिंग है इनके बार और य 13th century की नियो गॉथिक आर्किटेक्चर स्टाइल है इस रेली प्रिटी और यहीं से आप शुरुवात करेंगे प्रसल्स एक्स्प्लॉर करने की क्योंकि यहां से ओल्ड टाउन के अंदर बीच ओ बीच हर तरफ को रस्ते निकलते हैं और मैं आज पकड़ने वाला हूँ एक जिसमें कुछ ही किलामेटर्स में सारी चीज़ें आप एक एक करके एक्स्प्लॉर कर सकते हैं तो लेट्स किट स्टाटेड विद डेग फिर मैं सिटी के सेंटर को थोड़ी देर और नहार तारा बट अगैन यह वाकिंग टॉर्स फ्री होती हैं और इनके बाद आपको गाइट को सिर्फ एक टिपी देनी होती है और अपने टिप पकी करने के लिए यह लोग बहुत अच्छी गाज़े टॉर देते हैं और ग्रोट मार्केट स्क्वेर को क्रॉस करते हो जो आप मैंने के पिस्की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे एक चर्च आएगा जिसके बार एक एंजल की मूर्ती है बस फिर यहाँ मुझे अपनी स्कूल की पिकनिक की याद आगी बड़े बी स्टैचू को बड़े प्यार से सहला रहे थे और उससे माना जाता है कि उससे बड़ा गुड़ लग आता है सम्रिधी आती है बस फिर मैंने सोचा मैं भी एक हाथ फेरी लूँ क्योंकि क्या पता आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब और शेर करना शुरू कर दे इस पर ताइमलाप शूट और मैं नाश्ता कर रहा हूं ब्रेक मिल जाती है जब ताइमलाप शल रहा हूता तो बैट जाते हैं खालेते हैं कुछ होस्टल सब्सक्राइब उठाएब ब्रेकफ़स्ट रहा है अच्छल यहां पर आज बहुत सारे इंडिन टूरिस्स को उम्रें बहुत सारे गुरू पाइब बट एन्यवेश यहां पर आपको जगा जगा पर सुमिनियर शॉप्स मिल जाएंगी बिसिकली ओल्ट ताउन के सांदर बेल जिए बेल्जिन बॉफल बेलजिन चोकलेट अजगा लगा है अब पीछे यह बेलजिन बउफल की शॉपा है जब मेनिकन पिस्ट मट li feature गिचाते अब प्यूंग मेनिकन आई टावर रूज में सब पिक्चर पोईंट यह है इत США Getxico और मेरे पीछे ब्रसल्स का फेमिस मैनिकन पिस यह स्टाइचू बेसिकली काफी पॉपलर है इसके कॉस्ट्यूम डे बदलते रहते हैं यहां पर डिग्निटरी आती है तो अपने कम ट्री से इसके लिए कॉस्ट्यूम ले आती है रिसेंटली चेंज़ते हैं कभी-कभी पूर पूरा टॉर ग्रूप यहां पर आया हुआ है और जितनी मुझे उमीद थी उतसे कई छोटा है एक्चली ना भूल गयाता है पिछली बार भी यहां पर आया था बट आभी यह बहुत चोटा लगता है देखने में और गुमतेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग समस्ट आपक दो निए लागा प्राइबी एपना लिए शॉट्टी अच्टी वावन जापि अपने लागा जाओ है तो मुझे जो पता लगा है कि वह वीड शॉप के अंदर टेकनिकली यहां पे बल्जीम में वीड बेचना इपना इस लिगल है कि आप एपने घर में फ्रेगरंस के लिए यूस कर सकते हैं बडियसली लोग यह से ले जाएंगे तो फ्रेगरंस के लिए कौन यूस करता है खीचेंगे ही बड़ यस तो इस अलीगल ग्रेया काईड़ बड़ अब सजेस्टी यहां के पंगा नाले बेचना इलिगला तो सकते पीना इलिगला दो ग्रेया तो आप बेचा और इस तो प्रेया करते हैं थोड़े सी चॉकलेट और थोड़े से बेलिजिन फ्राइस थोड़े सी आगे जाए के एक जगा है जहां पे मैंने खाय हूए और बेलिजिन वाफल्स जो होते हैं उसका सिर्फ मतलब यह नहीं है कि वो सिर्फ मीठे होते हैं वो आपको जो है salty या फिल चीज मिश्रूम चिकन के साथ मिल सकते हैं इस देर रेली गुड़ बट मेरी फेवरेट वाफल प्लेसेज में से एक है मेनिकन पिस के ठीक सामने वाफल फैक्टरी जहां पर समान फ्रेश बनता है बज़ फिर मैंने भी एक पांच यूरो वाला चॉकलेट और क्रीम वाफल और कर लिया और मैनिकन पिस के शेप और साइस के चॉकलेट और उसके कदमों में उच्छावर पच्चासों तरह के वाफल यहां पर हर गली में आम है और उसके बाद बारी आती है बेलजियम की दूसरी सबसे मशूर चीज बेलजियन चॉकलेट की मैं से दो मन कर रहा हूंगे डाल के निगाल लो तो चॉकलेट यहां पर फ्रेश बनती है जैसे हमारे यहां सौतना की मिठाईयां होती हैं बट मैं तो निकला था बेलजियम की पूरी सीरीज शूट करने के लिए जिसमें डालने होते हैं चर्चेज, पैलेसेज, एटसेटर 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 बट साथ ही शूट करने थी अभी तक की सबसे डिमांड़िड वीडियो और एक और में रिक्वार्मेंट जो है वो है इंशॉरंस आपको मेडिकल इंशॉरंस चाहिए ही चाहिए अभी तक YouTube की सबसे डिटेल्ड वीडियो पे मैं काम कर रहा हूँ सबसे पहली चीज जो आपको चाहिए वो तो है आपका पासपोर्ट और उसके अंदर भी आपकी कम से कम दो पेज खाली होने चाहिए ताकि आपकी वीजा की स्टैम्प लग सके और ये ट्रिप खतम होते होते मैं वीजा वीडियो भी निप्टा दूँगा और बाइदेवे मैं आपको ये दिखा दूँँ के मैं ये वीजा वीडियो शूट कैसे करता हूँ ये पड़ा हुआ कैमरा ट्राइपोड पे सेट किया हुआ और इसके अंदर मैंने जूम बढ़ा के टेली फोटो लिया हुआ ताकि ये मेरी जो फेस है उसको थोड़ा सा ब्लर कर सके तो ऐसे रखता हूँ मैं कैमरा जहां पर भी जगा मिल जाए और सामने से चलता हुआ आता हूँ के सीरीज आने से पहले ये बहाइंड-the-scene टाइप छोटे-छोटे व्लॉग भी आपको पसंद आ रहे होंगे तो इस सो गाइज प्लीज वीडियो को लाइक करना मन भूलेगा और मोरे सुच्वडियो और बेज़ खुच्टन अग्ड़ एंगा प्राइप स्प्राइब बातन द पर बल एकों